हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए integral calculus में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है beta and gamma function. BSc first sem में जो इंटीग्रल की बुक है इसका ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये चैप्टर बीटेक फर्स्ट ईयर में भी है। तो मैंने बीटा एंड गामा की कुछ वीडियो आपको डाल दी है, लेकिन कुछ उनमें क्वेश्चन कम थे क्योंकि अब मैं आपको लगभग 95% देने वाला हूं। और अब मैं आपको यह भी बताऊंगा कि नेक्स्ट लेक्चर में कौन-कौन सी थ्योरम, कौन-कौन से आर्टिकल प्रूफ करने वाला हूं, कौन-कौन से क्वेश्चन आपके लिए देने वाला हूं। बीटा एंड गामा फंक्शन में लगभग 10 लेक्चर होंगे। टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है लेकिन बड़े मस्त तरीका से एक एक पॉइंट क्लियर करूंगा आपका। पूरी कोशिश करूंगा कि आपको कोचिंग की आवश्यकता ना हो और आपको यही सब कुछ मिल जाए। तो आज हम लेके चलेंगे बीटा एंड गामा फंक्शन के कुछ फॉर्मूले, उन पर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चन बताएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में उन्हीं फॉर्मूलों को मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा। क्लियर? तो चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं beta and gamma function. Beta and gamma function, इसके अंदर मैं सबसे पहले आपको पढ़ाऊंगा बीटा फंक्शन। बीटा फंक्शन क्या होता है, उसका इंटीग्रल कैसा होता है, उसमें लिमिट क्या होती है, फिर मैं उस पर बेस्ड एग्जाम्पल दूंगा। आज लगभग आपको एक शॉर्ट तरीका से बता दूंगा और सेकंड लेक्चर में मैं इन्हीं फॉर्मूलों को प्रूफ करके लेके आ रहा हूं। ठीक है, चलिए। तो बीटा फंक्शन होता है बीटा एम एन और इसे इंटीग्रल में हम लिखते हैं लिमिट 0 से 1 x की power m minus one minus x की power n minus one d x, इसके बराबर ये होता है। ये मैं कैसे आया बीटा एम एन, ये भी प्रूफ करके दिखाऊंगा सेकंड लेक्चर में। आज हम कुछ छोटे-छोटे एग्जाम्पल लेते हैं जिसकी वजह से आपको ये रट जाए। तो चलिए मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, लिमिट 0 से 1 x की पावर 4 1 माइनस एक्स की पावर 6 dx, इसकी वैल्यू बीटा फंक्शन में क्या होगी। अब हम कंपेयर करते हैं मेरे बच्चों, तो m minus one equal to four, इसका मतलब m equal to five, यहां से इसकी कंपेयर करते हैं n minus one equal to six, इसका मतलब n equal to seven. तो m की वैल्यू 5 और n की वैल्यू 7 आई, तो इसका आंसर हो गया बीटा m की जगह पर 5, n की जगह पर 7। तो इस क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। बीटा एम एन को कैसे खोलते हैं वो भी बताऊंगा, ठीक। और beta m n equal to beta n m होता है, ये भी आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा। क्लियर? आइए एक फॉर्मूला बना दिया मैंने क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ये मैं आपको दे रहा हूं या मैं लिख रहा हूं। यहां x की पावर थ्री अपॉन टू वन माइनस एक्स की power one by two d x, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी बीटा में। अब हमने यहां क्या देखा, जितना यहां है, यहां फोर है तो फाइव आंसर आया, सिक्स है तो सेवन आंसर आया। इसका मतलब यहां थ्री बाई टू है तो आंसर फाइव बाई टू होगा, वन बाई टू है तो आंसर थ्री बाई टू होगा। उम्मीद करता हूं ये क्लियर हो गया होगा बीटा एम एन के अकॉर्डिंग। चलिए इसी में दूसरा फॉर्मूला भी होता है बीटा एम एन का। मेरे बच्चों यहां लिमिट जीरो से इंफिनिटी x की power m minus one upon one plus x की power m plus n d x. Clear हुआ? इसका मान भी यही होता है। अब मैं इस पर एक क्वेश्चन बना रहा हूं मेरे बच्चों, लिमिट जीरो से इंफिनिटी x की power four upon one plus x की पावर टेन डी एक्स। देखिए मेरे बच्चों, जब आप इस फॉर्मूले का ये जानते होंगे तभी इसे सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज सॉल्व नहीं होगा। आइए तो हम कंपेयर करते हैं यहां से m minus one equal to कितना है, m minus one equal to four, it follow that m equal to five हो गया। यहां से कंपेयर करते हैं मेरे बच्चों तो m plus n equal to ten, m की वैल्यू यहां फाइव रखोगे तो n की वैल्यू कितनी बचेगी, फाइव ही बचेगी। इसका मतलब इसका आंसर हुआ बीटा फाइव कोमा फाइव। यहां हमने क्या सीखा मेरे बच्चों, जितनी यहां है उससे एक ज्यादा है और जो ज्यादा है उसको इसमें से माइनस कर दो, आंसर बचा वो लिख देते हैं। क्लियर? आइए एक और क्वेश्चन लेते हैं मेरे बच्चों, जीरो से इंफिनिटी x की power six upon one plus x की पावर सिक्सटीन या सेवनटीन डी एक्स। तो इसकी वैल्यू हम कैसे लिखेंगे, यहां सिक्स है तो सेवन आएगा, इस सेवन को इसमें से माइनस कर दो, कितना बचा दस, तो इसकी वैल्यू ये हो गई। इस आर्टिकल को भी मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में। क्लियर? अब ये ध्यान रखना, जो आर्टिकल आज मैं बता रहा हूं ये नेक्स्ट लेक्चर में यानी लेक्चर टू में आपको प्रूफ मिलेंगे। क्लियर? आइए एक और क्वेश्चन लेते हैं। यहां है ये बीटा एम एन की वैल्यू होती है मेरे बच्चों ट्वाइस लिमिट जीरो से लेकर पाई बाई टू साइन की power two m minus one theta cos की power two n minus one theta d theta. तो इस पर भी बेस्ड हम आपको एक क्वेश्चन बताते हैं। तो लिमिट जीरो से लेकर पाई बाई टू साइन की पावर फोर थीटा कॉस की पावर सिक्स थीटा और डी थीटा। यहां ट्वाइस लिख दीजिए या टू अपॉन में चला जाएगा, चलो लिख दीजिए। कंपेयर करेंगे यहां से मेरे बच्चों तो two m minus one equal to four, Two m equal to हो गया five, m equal to five upon two. यहां से इन दोनों को कंपेयर करें, two n minus one equal six, two n equal to seven, n equal to seven by two. ये एम की वैल्यू आई, ये एन की यहां रख दोगे तो ये बना बीटा फाइव अपॉन टू और सेवन अपॉन टू। क्लियर हो गया? आइए मेरे बच्चों यहां हम एक क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। तो मैंने ये क्वेश्चन लिया ट्वाइस, यहां से लिखते हैं ट्वाइस लिमिट जीरो से पाई बाई टू। आपको ये स्पेशल ध्यान रखना है, यहां लिमिट जीरो टू वन ही होती है, यहां जीरो टू इन्फिनिटी होती है और यहां जीरो से पाई बाई टू होती है। हम लेते हैं साइन की पावर टेन थीटा कॉस की power tan theta d theta equal beta में इसकी वैल्यू क्या होगी। अब आप समझिए, जितना यहां है उसमें हमने एक प्लस किया है, ये प्लस कर दिया, फिर टू की डिवाइड की है, तब ये आंसर आया फाइव बाई टू। ऐसे ही इसमें वन प्लस किया, उसमें फिर आंसर में टू की डिवाइड करी, तब आया सेवन बाई टू। इसी बेस पर इसमें हम वन प्लस करेंगे, टू की डिवाइड करेंगे तो इलेवन बाई टू, यहां भी वन प्लस करेंगे, टू की डिवाइड करेंगे इलेवन बाई टू। ये आपका आंसर है। क्लियर मेरे बच्चों? एक और लेते हैं, ट्वाइस लिमिट जीरो से लेकर पाई बाई टू, साइन की पावर थ्री बाई टू और कॉस की power one by two theta और बाहर डी थीटा। इसको हम बीटा में कैसे लिखेंगे? जितना यहां है उसमें एक प्लस करो, कितना हो गया three by two plus one, तो ये हो गया three by two plus one यानी five by two. Five by two में फिर टू की डिवाइड करिए तो ये आंसर आएगा five upon four. One by two में वन प्लस करेंगे तो थ्री बाई टू, प्लस तो करना जानते हैं, one plus one by two three by two, और फिर उसमें टू की डिवाइड करेंगे थ्री बाई फोर। तो ये क्वेश्चन मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपको बस याद हो जाए कि बीटा फंक्शन कौन कौन से होते हैं। क्लियर? एक और फॉर्मूला लिखते हैं बीटा फंक्शन का, एक और होता है मेरे बच्चों बीटा एम एन। वो बीटा फंक्शन का नहीं होता, वो अलग होता है, उसे मैं बताऊंगा। अब लेते हैं गामा फंक्शन। बीटा में एक और प्रॉपर्टी रह गई है, सिमेट्री प्रॉपर्टी। सिमेट्री प्रॉपर्टी होती है मेरे बच्चों beta M N equal to beta N M. इसका मतलब यह हुआ कि ये जो लिख रहा है आंसर, इसकी जगह पर अगर मैं ऐसे लिख देता n minus one, one minus x की power m minus one d x, तो यहां एम है यहां एन है, मैंने इसका उल्टा लिख दिया एन और एम, तो इसका आंसर बनेगा beta n m. But beta n m equal क्या होता है, बीटा एम एन। इसका मतलब जो आंसर इसका आएगा वही आंसर इसका आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे यहां एम है और आप इसे ऐसे लिख देते जीरो से infinity n minus one upon one plus x की power m plus n d x, तो इसका आंसर बनता एन एम।
क्योंकि ऊपर एन है, बट बीटा एम एन बराबर बीटा एन एम होता है तो आंसर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसे ही यहां एम की जगह पर पहले एन होता, यहां एम होता तो भी सेम आंसर आता। ये तीन फॉर्मूला मेरे बच्चों बीटा फंक्शन के हैं। लेक्चर टू में मैं आपको ये प्रूफ करके दिखाऊंगा, ये प्रूफ करके दिखाऊंगा, ये beta M N, beta N M equal beta M N कैसे होता है ये प्रूफ करके दिखाऊंगा। सारे फॉर्मूलों को डिफाइन करूंगा। वीडियो वहां थोड़ी सी सुस्त है, मतलब वीडियो की स्पीड आप बढ़ा लेना, वो एक साल पहले की वीडियो है, तब मैं वीडियो बनाना नहीं जानता था कि वीडियो की स्पीड कितनी करनी होती है। आप उसकी थोड़ी स्पीड बढ़ा लेंगे तो बहुत मजा आएगा। उसमें मैंने एक एक पॉइंट डिफाइन किया है। बस अब तो मैं लेक्चर सेट कर रहा हूं कि आपको कोई परेशानी ना हो और ये मैं बता के चलूं कि नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं क्या-क्या देने वाला हूं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए अब मैं आपको बता रहा हूं कि गामा फंक्शन क्या होता है, फिर मैं आपको BETA AND GAMMA FUNCTION के रिलेशन बताऊंगा। क्लियर? देखिए अब हम आपको लेके चल रहे हैं गामा फंक्शन में। गामा फंक्शन पहले आपको मालूम होना चाहिए होता क्या है। ये मैंने गामा का साइन बना दिया, ये गामा है। अगर इसमें मैं फाइव की वैल्यू आपसे पूछूं तो ये एक कम होता है और ये फैक्टोरियल का साइन है, फैक्टोरियल फोर होता है। गामा ट्वेंटी की वैल्यू फैक्टोरियल नाइनटीन होगी, गामा फिफ्टीन की वैल्यू फैक्टोरियल फोर्टीन होगी। जितना गामा में नंबर आप लोगे उससे एक कम नंबर फैक्टोरियल में होता है और फैक्टोरियल ट्वेल्थ में आप सीख कर आए होंगे। तो इस फैक्टोरियल को खोलेंगे तो फोर थ्री टू वन, तो ये कितना हो गया ट्वेंटी फोर। ये वैल्यू फैक्टोरियल फोर की है और यही वैल्यू फैक्ट गामा फाइव की है। किसकी है? गामा फाइव की वैल्यू भी यही है टू फोर। इसका मतलब गामा अगर सेवन को मैं खोलता हूं तो ये सिक्स से शुरू होगा, six into five into four into three into two into one, छह पंजे तीन चौक बारह छिंग बहत्तर, सात सौ बीस हो गया। यही वैल्यू फैक्टोरियल सिक्स की कहलाती है। फैक्टोरियल का साइन ये होता है, गामा का ये, यह बुकों में और टाइप से बन रहा है। तो स्वाभाविक है आप गामा सीख गए होंगे। अभी रेशनल नंबर में और देख लीजिए, ये गामा सेवन बाई टू, इसमें से एक कम कर दिया जाए तो ये फैक्टोरियल में फाइव बाई टू, ये थ्री पॉइंट फाइव है तो फैक्टोरियल मेरे बच्चे टू पॉइंट फाइव रह गया। क्लियर? अब इसको हम कैसे एक्सपेंड करते हैं वो देखिए। इसे जब आप खोलोगे तो five by two into three by two into one by two, जब वन बाई टू आ जाए उसके तुरंत बाद आप अंडर रूट पाई लिखेंगे, क्योंकि गामा हाफ की वैल्यू अंडर रूट पाई होती है। ये भी मैं आपको प्रूफ करके दूंगा, ठीक है। तो गामा एक बटे दो के बाद तुरंत आप लिखेंगे अंडर रूट पाई, इसका आंसर हो गया fifteen upon eight under root pi. इसी को गामा को हम फैक्टोरियल लिख सकते हैं और जब रेशनल में आता है तो एक बटे दो के बाद अंडर रूट पाई लिखते हैं। तो चलिए अब गामा का जो मोस्ट टॉप इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो क्या है।
यहां लिमिट जीरो से इंफिनिटी e की पावर माइनस एक्स, एक्स की power n minus one d x, ये गामा एन होता है। अब यहां एन की जगह पर कुछ भी रख दो, जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं आपके लिए, लिमिट जीरो से इंफिनिटी e की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर फोर डी एक्स। तो बस जितना यहां इसे कंपेयर करिए, n माइनस वन इक्वल कितना है four, n minus one equal four है तो n इक्वल क्या हो गया फाइव, तो इसका आंसर गामा फाइव। अब बस आपको ये देखना है मेरे बच्चों, जितनी वैल्यू यहां होती है उससे एक ज्यादा गामा होता है। आप अगर पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, टीजीटी की कर रहे हैं, या तुम्हारी यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो मैं ऑब्जेक्टिव भी लेके चलूंगा। चैप्टर खत्म होने के बाद सारे ट्रिकी क्वेश्चन, जैसे ये एक तरह के ऑब्जेक्टिव हैं जिन्हें मैं दस दस सेकंड में सॉल्व करके दिखा रहा हूं। अगर इसी एग्जाम्पल को ऐसे लिख दिया जाए, लिमिट जीरो से इंफिनिटी ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर डी एक्स, तो ये गामा इलेवन हो जाएगा। अगर आप इसे सॉल्व करना चाहते हैं तो ये फैक्टोरियल फोर, चार तिया बारह दूनी चौबीस, इसे सॉल्व करना चाहते हैं तो फैक्टोरियल टेन, टेन की मल्टीप्लाई कहां तक पहुंचोगे आप वन तक, और फिर इसे सॉल्व कर लोगे। नेक्स्ट सवाल देखिए, लिमिट जीरो से इंफिनिटी ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर एक बटे दो डी एक्स, माइनस में ले लीजिए, तो जितना यहां है उससे एक ज्यादा होता है, इसमें एक प्लस कर दे, जैसे इसमें वन प्लस करोगे तो ये आंसर आया, इसमें वन प्लस करोगे तो ये आंसर आया, इसमें वन प्लस करोगे तो कितना आएगा गामा हाफ, और गामा हाफ की वैल्यू अंडर रूट पाई होती है। अब इसी का एक और फॉर्मूला आपको बता रहे हैं मेरे बच्चों, एक और फॉर्मूला होता है जीरो से इंफिनिटी माइनस के जेड एक्स, एक्स की power m minus one d x, ये होता है मेरे बच्चों गामा एम अपॉन जेड की पावर एम। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कहीं जेड लिखा है कहीं ए लिख दिया है, ठीक है। आइए तो इस पर मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, जीरो से इंफिनिटी ई की power minus four x, x की पावर सेवन और डी एक्स। तो यहां एम माइनस वन इक्वल कितना है, कंपेयर करें सेवन, एम इक्वल एट, तो गामा एट हो गया, और जेड की जगह पर यहां क्या है फोर, फोर की पावर एट, यही आंसर है। हमने यहां क्या देखा, जितना यहां है यहां उससे एक ज्यादा होता है गामा में, और जो ऊपर होता है वही इसकी पावर होती है। आइए चुटकियों में सवाल और सॉल्व करते हैं। लिमिट जीरो से इंफिनिटी ई की पावर माइनस के टू एक्स, एक्स की पावर फोर डी एक्स, तो यहां होगा गामा फाइव अपॉन टू की पावर फाइव। एक और क्वेश्चन लेते हैं, जीरो से इंफिनिटी ई की पावर माइनस एक बटे दो एक्स, एक्स की पावर एक बटे दो डी एक्स, तो जितना यहां है उसमें एक प्लस कर दो तीन बटे दो, और ये एक बटे दो की पावर भी यही बनेगी तीन बटे दो।
हमने आपको बीटा फंक्शन बताया आखिर होता क्या है, गामा फंक्शन बताया आखिर होता क्या है। अब हम आपको रिलेशन बता रहे हैं BETA AND GAMMA FUNCTION. ये सभी आर्टिकल मैंने ये इसको प्रूफ करके दिखाया है कि ये इसके बराबर होता है लेक्चर टू में, ठीक है। आइए अब आता है relation between beta and gamma. Beta and gamma function में रिलेशन, तो बीटा एम एन इक्वल होता है मेरे बच्चों gamma m gamma n upon gamma m plus n. अब यहां से जो हमने क्वेश्चन बताए थे बीटा एम एन में, उनको कैसे सॉल्व करें, बीटा फोर फाइव की वैल्यू आप कैसे सॉल्व करेंगे, बीटा थ्री फाइव की कैसे करेंगे, उस टाइप में ये आर्टिकल है और बिना इसके कोई भी question beta and gamma function का नहीं होता। आइए इसके भी हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। बीटा टू कॉमा थ्री कैसे सॉल्व करोगे, यहां गामा टू हो गया, एम की वैल्यू टू, एन की वैल्यू थ्री, इन दोनों को नीचे प्लस तो ये हो गया फाइव, यहां हो गया वन, इसकी वैल्यू हो गई टू इंटू वन। गामा एक कम से खुलता है ना मेरे बच्चों, जितना है उससे कम से शुरुआत हुई है, टू है तो वन से होगी, थ्री है तो टू से, फाइव है तो फोर थ्री टू वन, इस टू से टू कट गया, वन अपॉन ट्वेल्व। एक और लेते हैं मेरे बच्चों, one by two three by two, इसे कैसे करेंगे, gamma one by two gamma three by two, इन दोनों को प्लस करोगे तो गामा टू, इसकी वैल्यू तो वन हो गई मेरे बच्चों, इसका मान होता है अंडर रूट पाई, इसे एक कम से खोलेंगे, एक कम इसका बनेगा एक बटे दो, और एक बटे दो के बाद तुरंत क्या लिखना है आपको, अंडर रूट पाई। तो ये है under root pi, under root pi under root pi, pi upon two. एक क्वेश्चन आप खुद लिखना, बनाना इसका सॉल्यूशन, बीटा सेवन और नाइन की वैल्यू क्या होगी, बीटा थ्री बाई टू और फाइव बाई टू की वैल्यू क्या होगी। तो मेरे बच्चों मैंने ये जो आर्टिकल बताए हैं इसको मैंने प्रूफ करके दिखाया है लेक्चर टू में, टॉप मोस्ट क्वेश्चन है। तो लेक्चर थ्री में मैं आपको अब कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊंगा और ये भी बताऊंगा कि लेक्चर फोर में मैं आपके लिए क्या-क्या देने वाला हूं। अगर उसमें कुछ लेक्चर टू या थ्री का नाम दे रखा हो तो आप ये मत कहना कि थंबनेल पर क्या लिख रहा है, अंदर क्या है, क्योंकि मैं लेक्चर आपके लिए सेट कर रहा हूं। मैंने आपसे वादा किया है कि 95% तक आपको integral calculus सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। आप चिंता न करें, हर आर्टिकल, हर क्वेश्चन, हर थ्योरम आपके सामने पेश करूंगा। बस आपसे एक हाथ जोड़कर विनती है कि आप मेरी हर वीडियो को अपने फ्रेंडों के साथ जरूर शेयर करें। क्लियर? अगर कोई परेशानी है तो मेरा मोबाइल नंबर चैनल के डिस्क्रिप्शन में है, आप मुझसे बात कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।